Hello everyone, welcome back. और आज की इस वीडियो में जो है हम machine learning की एक और इम्पोर्टेंट algorithm जिसका नाम है Decision Tree, उसको डिस्कस करने वाले हैं। और आज की वीडियो का जो Agenda है हमारा कि क्या क्या हम डिस्कस करने वाले हैं आज की इस वीडियो में, एक बार उसे देखते हैं और उसके बाद जो है हम हमारी लर्निंग कॉन्सेप्ट्स को स्टार्ट करेंगे। सो, सबसे पहले जो है इस वीडियो के अंदर जो है हम Decision Tree Learning जो कि हमारी machine learning algorithm है उसका introduction लेंगे कि बेसिकली वो होती क्या है, उसके अंदर कौन कौन से की कॉन्सेप्ट्स हैं। और सेकेंडली हम Decision Tree Learning के अंदर कुछ टेक्निकल टर्म्स होती हैं जैसे कि inductive bias, inductive inference, इनको डिस्कस करेंगे जिनकी हेल्प से जो है जो हमारा Decision Tree है वो क्रिएट होता है, वो जनरेट होता है। और इनको डिस्कस करने के बाद जो है एक रियल लाइफ एग्जांपल या फिर एक पॉपुलर एग्जांपल जो है हमारा machine learning इंडस्ट्री के अंदर, उसको हम डिस्कस करेंगे कैसे हम Decision Tree Learning के अंदर जो है इस डेटा सेट के थ्रू कुछ आउटपुट या कुछ प्रिडिक्शन करा सकते हैं। इस एग्जाम्पल के बाद Entropy को हम डिस्कस करेंगे, Gini Impurity और information gain. ये तीनों ऐसे इंपॉर्टेंट टेक्निकल टर्म है जो कि Decision Tree Learning के इंटरव्यूज़ में, एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, तो इनको भी जो है हम डिस्कस करते हुए आगे बढ़ेंगे। और एट लास्ट हमारी Decision Tree Learning, हमारी जो machine learning algorithm है ये, उसके अंदर कौन-कौन से ऐसे इश्यूज़ हैं या चैलेंजेस हैं, उनको डिस्कस करते हुए हम इस वीडियो को एंड करेंगे। सो स्टार्ट करते हैं हमारी वीडियो के पहले टॉपिक के साथ जिसका नाम है introduction to decision tree learning. अब Decision Tree Learning ये बेसिकली जो है हमारी एक सुपरवाइज्ड machine learning algorithm है जिसको हम रिग्रेशन और classification दोनों टास्क के लिए यूज़ करते हैं। Decision Tree Learning के अंदर जो है हम बेसिकली कुछ कंस्ट्रक्ट करते हैं और वो कंस्ट्रक्ट करते हैं हम Decision Tree. जैसे प्रीवियस एल्गोरिदम के अंदर हम एक machine learning मॉडल को बिल्ड करते थे और उसकी हेल्प से कुछ प्रिडिक्ट कराते थे, यहाँ पे भी वो प्रोसीजर सेम रहेगा, बट मॉडल के साथ साथ जो है हम हमारे डेटा सेट का एक Decision Tree कंस्ट्रक्ट करेंगे जो कि हमें रिप्रेजेंट करेगा sequence of decisions and their possible consequences. और जो हमारा Decision Tree होता है उसके अंदर जो हमारी सभी नोड्स होती हैं वो हमारी डिसीजन को शो करती है जो कि बेस्ड होता है input feature पे, और ट्री के अंदर जो हमारी ब्रांचेस होती हैं वो रिप्रेजेंट करती है possible outcome of that decision, यानी कि उस डिसीजन का, उस नोड का हमारा आउटपुट क्या आ रहा है वो हमें उसकी ब्रांचेस शो करती हैं। Decision Tree Learning algorithm के अंदर जो हम Decision Tree जनरेट करते हैं उसके अंदर जो हमारी लीफ नोड होगी, यानी कि जो लास्ट में नोड्स आएंगी, वो जो है हमारा फाइनल प्रेडिक्शन को, या फिर मैं बोल सकता हूँ जो हमारा डिसीजन, जो हमारा आउटपुट होता है बेस्ड ऑन input feature, उसको जो है वो रिप्रेजेंट करती है।
और इस मॉडल को क्रिएट करने का जो हमारा गोल है वो हमारा गोल ये है कि हमें टारगेट वेरिएबल तक पहुँचने के लिए उसकी वैल्यू जो प्रिडिक्ट करनी है उसको जो है हम इसके गोल के अंदर कंसीडर करते हैं। मीनिंग हमें जो है वैल्यूज़ को प्रिडिक्ट करना है जैसे हम हर एक एल्गोरिदम के अंदर करते थे, but as of a target variable, यानी कि जो हमारा टारगेट वेरिएबल है, जो हमारा आउटपुट होना चाहिए, उसकी वैल्यू को जो है हम इस मॉडल की हेल्प से अचीव करते हैं। यानी कि जो डेटा के फीचर्स हैं, जो हमारे वेरिएबल्स हैं, जो हमारे पैरामीटर्स हैं, उनकी हेल्प से जो है हमें क्या करना है, टारगेट वेरिएबल की वैल्यू को प्रिडिक्ट करना है। तो ये था हमारा introduction to decision tree learning, जिसके अंदर आपने Decision Tree Learning algorithm के ओवरव्यू को समझा। अब इस पूरी स्लाइड के अंदर मैंने बार-बार Decision Tree की बात की, तो इस तरीके से हमारा जो है कुछ Decision Tree क्रिएट होगा और ये Decision Tree क्रिएट होगा हमारा as per data set features. तो इसके अंदर क्या होगा, सबसे ऊपर हमारी डिसीजन नोड होगी जिसे हम रूट नोड भी बोलते हैं, और उसके बाद उसकी ब्रांचेस जो है वो यहाँ पे सेपरेट होती चली जाएगी। और ये किस तरीके से सेपरेट हो रही है ये भी जो है हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। बट यहाँ पे आपको एक ओवरव्यू लेना है कि किस तरीके से Decision Tree Learning algorithm का Decision Tree क्रिएट होता है। तो इस तरीके से आगे आगे as per features, as per data जो है हमारा क्या होता रहता है, हमारी नोड्स और ब्रांचेस जो है क्रिएट होती रहती है। और वो नोड्स जो कि लास्ट में आती है, जिन्हें हम लीफ नोड्स बोलते हैं, ये जो है हमारा आउटपुट को प्रिडिक्ट करती है। यानी कि यही वो वैल्यूज़ होती हैं जो कि हमें आउटपुट प्रिडिक्ट करने में हेल्प करती है। और उसके अलावा इन लीफ नोड की जो पेरेंट्स नोड होती है उन्हें जो है हम डिसीजन नोड के नाम से जानते हैं। तो ये हमारा एक जनरल ओवरव्यू है कि किस तरीके से आपका Decision Tree डेवलप होता है। अब इसके अंदर एक टर्म यूज होती है, टेक्निकल टर्म Inductive Bias. अब Inductive Bias जो है ये बेसिकली कुछ एजम्पशंस होती है, कुछ कॉन्स्टेंट्स होते हैं जो कि हमें Decision Tree algorithm की जो machine learning मॉडल है उसका जो हम ट्री डेवलप करते हैं और उस ट्री की हेल्प से जो प्रिडिक्शंस करते हैं उसको जो है बिल्ड करने में हेल्प करती है। यानी कि कुछ प्रायर सेट ऑफ एजम्पशंस होता है, कुछ कॉन्स्टेंट्स होते हैं जिनको हम एज्यूम करके चलते हैं और उन एजम्पशंस की हेल्प से ही जो है हमारा Decision Tree बिल्ड होता है। अब Decision Tree algorithm के अंदर जो Inductive Bias है ये बेसिकली आपका हायरार्किकल if else rules को रिप्रेजेंट करता है। अब ये if else rules जो है ये बेसिकली हमारे डेटा सेट के अंदर एक रिलेशनशिप को शो करते हैं जिसे हम बोलते हैं फीचर और टारगेट वेरिएबल। अभी मैं आपको एक एग्जांपल के थ्रू समझाऊंगा कि किस तरीके से if else rules जो है आपका Decision Tree से रिलेट करता है।
Inductive bias को जो है हम यूज़ क्यों करते हैं? Inductive bias को हम यूज़ करते हैं बाइनरी स्प्लिटिंग के लिए, यानी कि जो ट्री अभी आपने देखा Decision Tree, उसके अंदर आपने देखा एक डिसीजन नोड के बाद जो है कुछ ब्रांचेस उसकी स्प्लिट हो रही हैं, तो उस ब्रांचेस को हम कैसे स्प्लिट करेंगे डेटा के फीचर्स के थ्रू, तो उसके लिए जो है Inductive Bias की अजम्पशंस का यूज़ होता है और उसकी हेल्प से जो है हम हमारे डेटा को स्प्लिट करते हैं। और जो Inductive Bias होता है Decision Tree के अंदर, इसकी एक प्रायर एजम्पशन जो कि हम हमेशा मान के चलते हैं, हमेशा माइंड में रखते हैं, वो आती है हमारी फीचर इंडिपेंडेंस की। यानी कि जो हमारा डेटा सेट होता है उसके अंदर जो हमारे कॉलम नेम होते हैं, यानी कि जो फीचर्स होते हैं, जो पैरामीटर्स होते हैं, हम ये एज्यूम करते हैं कि उन डेटा सेट के अंदर जो फीचर्स हैं, जो पैरामीटर्स हैं, वो इंडिपेंडेंट होंगे। इंडिपेंडेंट होने का मीनिंग है कि वो वेरिएबल जो फीचर्स हैं वो एक दूसरे पे डिपेंड नहीं करेंगे और सभी जो है हमारे आउटपुट के अंदर जो हम वैल्यू प्रिडिक्ट करना चाहते हैं उसके अंदर इक्वल कंट्रीब्यूशन प्रोवाइड करते हैं। और यही चीज़ जो है Inductive Bias की एक प्रायर एजम्पशंस के अंदर आती है। और अभी मैंने यहाँ पे आपको एक if else rule की बात की और किस तरीके से वो Decision Tree को रिलेट करता है, अब हम वो समझेंगे। अब एक नॉर्मल प्रोग्रामिंग का एग्जांपल लेते हैं हम। जैसे हम किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, चाहे आप सी की बात करें, जावा की बात करें, पाइथन की बात करें, उसके अंदर नॉर्मल जो हमारा if else rule होता है उसके अंदर क्या करते हैं हम कुछ कंडीशंस प्रोवाइड करते हैं और कुछ आउटपुट प्रिडिक्ट कराते हैं। अब यहाँ पे आप एक एग्जांपल लीजिए, हमने एक एज नाम का वेरिएबल डिक्लेयर किया जिसकी वैल्यू है 14। अब हम क्या करेंगे, if else की कुछ हायरार्किकल कंडीशंस लगाएंगे। पहली हमने कंडीशन लगाई if age is less than equal to 15 then print the person is in school. और सेकंड हमने कंडीशन लगा दी, अगर हमारी एज जो है इंडिविजुअल की वो लाई करती है greater than 15 and less than equal to 21, तो हमारा जो पर्सन है वो कॉलेज में है। और थर्ड हमने कंडीशन लगा दी एल्स स्टेटमेंट की कि जो हमारा इंडिविजुअल है, जो हमारा पर्सन है, वो कॉलेज पास कर चुका है। अब इसी चीज़ को आप क्या करेंगे, Decision Tree के अंदर कन्वर्ट करेंगे। सबसे पहली हमने कंडीशन क्या लगाई, लेस देन इक्वल टू 15। तो लेस देन इक्वल टू 15 का हमने क्या बना दिया, एक यहाँ पे हमारी कंडीशन बना दी, रूट नोड बना दी हमने। अब ये कंडीशन ट्रू हो सकती है या हो सकती है फॉल्स। तो अगर तो वो कंडीशन ट्रू है तो हमारा आउटपुट हमें क्या मिलना चाहिए, as per if else condition the person is in school. तो हमने यहाँ पे आउटपुट क्या डिक्लेयर कर दिया, स्कूल।
और अगर हमारी पहली कंडीशन फॉल्स होती है, यानी कि उसका आउटपुट नो हमें मिलता है, तो हमारी क्या होता है, सेकंड कंडीशन चेक होगी और सेकंड कंडीशन चेक होगी हमारी एलिफ के केस की। और एलिफ के केस की कंडीशन चेक होगी greater than 15 and less than equal to 21। तो ये भी अब हमारा क्या बन गया, एक डिसीजन नोड बन गई, जैसा कि अभी हमने Decision Tree के अंदर देखा था। और इस डिसीजन नोड के भी जो है दो आउटपुट हो सकते हैं आपके, येस या नो। अगर येस है तो हमारा आउटपुट होगा कॉलेज, और अगर नो तो हमारा आउटपुट होगा पास्ड कॉलेज, यानी कि जो हमारा इंडिविजुअल है वो कॉलेज को पास कर चुका है। तो अभी आपने देखा एक नॉर्मल if elif else जो हम स्टार्टिंग से प्रोग्रामिंग के अंदर पढ़ते आ रहे हैं, वो जो है हमारा Decision Tree बिल्ड करने में हेल्प करता है। तो इसलिए जो है यहाँ पे एक स्टेटमेंट लिखी थी मैंने Inductive Bias के अंदर कि जो हमारा Decision Tree algorithm के अंदर Inductive Bias होता है वो यूज़ करता है हमारा हायरार्किकल if else rules को, जो कि हमें टारगेट वेरिएबल और फीचर वेरिएबल का रिलेशनशिप को शो करते हैं। अब इस Decision Tree के अंदर टारगेट वेरिएबल है हमारा स्कूल, कॉलेज और पास, यानी कि ये जो है हमारे आउटपुट है और इन्हें हम बोलेंगे टारगेट वेरिएबल। और ऊपर के जो फीचर्स हैं less than 15, greater than equal to 15, 21, ये हमारे कहलाएंगे फीचर्स, या फिर हम इन्हें डेटा सेट के टर्म्स में बोलते हैं पैरामीटर्स। अब एक दूसरी टेक्निकल टर्म आती है inductive inference. Inductive inference क्या होता है? अब ये हमारा एक प्रोसेस होता है जो कि जनरल कंक्लूजन्स और जो हमारी प्रेडिक्शंस होती हैं एग्जाम्पल्स की, डेटा सेट की, उनको जो है वो रिप्रेजेंट करता है। यहाँ पे आपने देखा इस एग्जाम्पल के अंदर ये जो हमारी कंडीशन थी जिसको मैंने सिंगल लाइन से भी डिनोट किया, ये था हमारा Inductive Bias. और ये इस Inductive Bias की हेल्प से जो अभी हमने यहाँ पे एक Decision Tree क्रिएट किया, इसका जो प्रोसेस है वो हमारा कहलाता है inductive inference, जो कि मैंने अभी आपको यहाँ पे सेकेंड नंबर से डिनोट किया। तो inductive inference हमारा एक प्रोसेस होता है जो कि जनरल कंक्लूजन्स और हमारे लिए प्रिडिक्शंस को जो है क्रिएट करता है with the help of limited observations, या फिर हम इन्हें बोलते हैं एग्जाम्पल। और इसको जो हम स्टार्ट करते हैं with set of specific observations और एग्जाम्पल्स, यानी कि जैसा कि अभी आपने यहाँ पे देखा इस डायग्राम के अंदर हमने कहाँ से स्टार्ट किया, एक एग्जाम्पल से स्टार्ट किया, एक स्पेसिफिक ऑब्जर्वेशन से स्टार्ट किया, that is less than equal to 15। तो इसी तरीके से inductive inference में क्या होता है, हम एक स्पेसिफिक ऑब्जर्वेशंस के सेट के साथ स्टार्ट करते हैं और उसके बाद जो है जनरल प्रिंसिपल्स या फिर हम बोल सकते हैं जनरल रूल्स जो कि if else के रूल्स थे, उनकी हेल्प से जो हम क्या करते हैं, नई सिचुएशंस को, नए फीचर्स को, नई वैल्यूज़ को जो है प्रिडिक्ट करते हैं।
और inductive inference का गोल क्या है? Inductive inference का गोल होता है हमारा टू मेक रिलायबल प्रिडिक्शंस और generalisations beyond the observed data, यानी कि जो डेटा हम ऑब्जर्व कर रहे हैं उनकी हेल्प से जो है हमें प्रिडिक्शंस को प्रिडिक्ट करना है, प्रिडिक्शंस की वैल्यू को एक्सट्रैक्ट आउट करना है। और inductive inference का जो हमारा प्रोसेस है ये बेसिकली रीजनिंग के प्रोसेस को फॉलो करता है, जो कि मूव करता है हमारा specific instance to general. Specific instance to general का मतलब है कि हम एक स्पेसिफिक कंडीशन लेंगे, जैसे कि अभी हमने ली थी ग्रेटर देन 15, तो ये हमारी क्या थी, स्पेसिफिक इंस्टेंट थी। अब उसके बाद हम जनरल प्रिंसिपल की तरफ मूव कर गए कि अगर ये कंडीशन ट्रू होती है तो हमें इस पार्ट को फॉलो करना है, अदरवाइज हमने सेकंड पार्ट को फॉलो करना है। तो इस तरीके से inductive inference का प्रोसेस जो है वो यूज होता है to draw general conclusions and make predictions of decision tree. अब एक real life example, popular example जिसका नाम है टेनिस डेटा सेट, उसकी हेल्प से जो है हम समझते हैं कि किस तरीके से Decision Tree हमारा क्रिएट होता है। अब देखिए, जनरल प्रोसीजर हमारा जो machine learning का है वो यही होता है कि हम डेटा सेट के थ्रू मशीन को ट्रेन कराएंगे और उससे कुछ आउटपुट प्रिडिक्ट कराएंगे या फिर क्लासेस को क्लासीफाई कराएंगे। ये प्रोसेस हमारा इस एल्गोरिदम में भी सेम है, बट यहाँ पे एक डिफरेंस जो है बाकी एल्गोरिदम से वो है हमारा Decision Tree के क्रिएट होने का। तो सबसे इंपॉर्टेंट जो हमारी टर्म है इसके अंदर कि किस तरीके से Decision Tree क्रिएट होता है, तो एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हैं। अब इस टेनिस डेटा सेट के अंदर क्या है, हमारे कुछ चार फीचर्स हैं, आउटलुक का, टेम्परेचर का, ह्यूमिडिटी का और विंडी का। ये चार हमारे फीचर्स हैं जो कि रिलेट करते हैं एक आउटपुट को कि क्या कोई इंडिविजुअल टेनिस को खेल सकता है या नहीं। यानी कि चार हमारी कंडीशंस है वेदर की जो कि लीड करती है whether a individual can play tennis और नॉट. अब इसके अंदर जो है ये टोटल हमारी 14 रोज है जिनका जो है हम यूज करेंगे टू क्रिएट Decision Tree. अब यहाँ पे आप देखिए, सबसे पहला जो Decision Tree का फीचर है वो क्या होता है, inductive inference के अंदर हमने एक टर्म पढ़ी थी, we start with a set of specific observations. तो सबसे पहली ऑब्जर्वेशन इसके अंदर हमने ली आउटलुक की। ये जो हमारा डेटा सेट था इसके अंदर हमारा पहला वेरिएबल था आउटलुक। तो आउटलुक को हमने क्या कर लिया, ऐसे पहले वेरिएबल हमने ट्रीट कर लिया। अब आउटलुक के अंदर क्या है, ये बहुत सारी एंटिटीज है, बहुत सारा डेटा है। तो इसके अंदर आउटलुक येस पे कितना डिपेंड कर रहा है और आउटलुक नो को कितना डिपेंड कर रहा है हमारे प्ले टेनिस के फाइनल रिजल्ट के अंदर, उसकी जो है प्रोबेबिलिटी हमने यहाँ पे कैलकुलेट कर ली कि आउटलुक के अंदर 9 टाइम्स येस है और 5 टाइम्स नो है।
अब हम क्या करेंगे, इस डिसीजन नोड को जो है एक्सपेंड करेंगे ब्रांचेस में, और उसके अंदर हमारे क्या फीचर्स थे, सनी एक फीचर है, ओवरकास्ट एक फीचर है और रेनी एक फीचर है। तो आउटलुक के भी कितने फीचर है, तीन फीचर है। तो इन तीन फीचर्स को हम क्या कर देंगे, एक्सपेंड कर देंगे और यहाँ पे इनका नेम और एक अलग से डिसीजन नोड बना देंगे सनी की, ओवरकास्ट की और रेन की। इस तरीके से इन तीनों कंडीशंस को जो है, इन तीनों नोड्स को जो है हमने यहाँ पे एक्सपेंड कर दिया। और अब सनी कितना डिसाइड कर रहा है कि पर्सन इंडिविजुअल टेनिस को खेलेगा या नहीं खेलेगा, ओवरकास्ट कितना डिपेंड कर रहा है और रेन कितना डिपेंड कर रहा है। अगेन इस डेटा सेट से कैलकुलेट करके डायरेक्टली हमने कैलकुलेट किया कि सनी को जो है कितनी बार हमें नो प्रोड्यूस कर रहा है और सनी जो है कितनी बार हमें येस प्रोड्यूस कर रहा है। उसकी नॉर्मल कैलकुलेशन जो है हमने यहाँ पे कर ली और यहाँ पे हमने मेंशन कर दिया कि सनी के अंदर टू टाइम्स येस है और थ्री टाइम्स नो है। और इसी तरह ओवरकास्ट के अंदर फोर टाइम्स येस है, ज़ीरो टाइम्स नो है एंड रेन के अंदर three times yes and two times no है। तो तीनों के अंदर अभी आपने देखा सिर्फ एक ओवरकास्ट ऐसी कंडीशन है कि अगर हमारा आउटलुक ओवरकास्ट होगा तो फोर टाइम्स येस यानी कि हंड्रेड परसेंट जो हमारा इंडिविजुअल है वो टेनिस को प्ले करेगा। तो ये चीज़ जो है इसे हम बोलेंगे प्योर स्प्लिट, यानी कि जहाँ पे हंड्रेड परसेंट चांसेस होंगे या तो येस के या नो के, उसे हम बोलते हैं प्योर स्प्लिट। जब आपने यहाँ पे देखा कि टू टाइम्स येस है, थ्री टाइम्स नो है, यानी कि मिक्सअप है डेटा, तो उसे हम बोलेंगे इम्प्योर स्प्लिट। और अगर कोई एक साइड हमारी बायस हो जाती है या तो येस की या नो की, उसे हम बोलेंगे प्योर स्प्लिट। अब प्योर स्प्लिट के अंदर आपका सारी वैल्यूज येस भी हो सकती हैं और सारी वैल्यूज नो भी हो सकती है। जनरली हम ह्यूमंस हैं, हम इंटरप्रेट कर सकते हैं कि अगर सारी वैल्यूज येस है तो हमारा प्योर स्प्लिट है और सारी वैल्यूज नो है तो हमारा प्योर स्प्लिट है। बट ये चीज़ मशीन कैसे करेगी? तो जो हमारा Decision Tree को क्रिएट करने का प्रोसीजर है वो इसी तरीके से फॉलो होता रहेगा। बट अभी हमारे पास एक क्वेश्चन अराइज होता है कि हमें कैसे पता चलेगा कि ओवरकास्ट को जो है हमें और स्प्लिट नहीं करना है। ये चीज़ हमें पता चलेगी इस टर्म से, दैट इज़ प्योर स्प्लिट हमारा डेटा यहाँ पे हुआ है या इम्प्योर स्प्लिट हुआ है। तो जनरल एक बात समझ लीजिए कि अगर हमारा डेटा प्योर स्प्लिट हो जाता है तो वो हमारी कहलाएगी लीफ नोड, लीफ नोड यानी कि टारगेट वेरिएबल। अब इसके बाद हमें इसको और स्प्लिट करने की ज़रूरत नहीं है। बट अगर हमारा डेटा इम्प्योर स्प्लिट होता है तो इसका मतलब हम उसे क्या करेंगे, और स्प्लिट करेंगे। अब देखिए सनी को जो है हमारा डेटा यहाँ पे क्या था, इम्प्योर स्प्लिट था, तो हमें इसे और स्प्लिट करना पड़ेगा। अब और स्प्लिट करने के लिए हमारे पास और कोई वेरिएबल नहीं है आउटलुक के अंदर, तो हम मूव कर जाएंगे हमारे नेक्स्ट फीचर की तरफ, टेम्परेचर की तरफ। इसी तरह से हम टेम्परेचर के बाद ह्यूमिडिटी, विंडी सभी फीचर्स को कवर करते हुए इस Decision Tree को क्रिएट कर लेंगे। बट क्वेश्चन अराइज होता है यहाँ पे, प्योर स्प्लिट हमें पता कैसे चलेगा कि वो प्योर स्प्लिट है या नहीं, ये चीज़ मशीन को कैसे पता चलेगी? तो उसके लिए दो टेक्निक हमारी यूज़ होती है। पहली होती है हमारी Entropy और दूसरी होती है हमारी जिनी इंडेक्स। अब Entropy बेसिकली क्या करता है, हमारे डेटा सेट के अंदर जो अमाउंट ऑफ अनसर्टेनिटी होता है या फिर रैंडमनेस होती है उसको जो है कैलकुलेट करता है। अब Entropy समझते हैं होता क्या है। अब Entropy बेसिकली करेगा क्या, ये आपके डेटा को बताएगा कि आपका डेटा कितना अनप्रिडिक्टेबल है या कितना अनसर्टेन है, और इस Entropy की वैल्यू से ही जो है हम कैलकुलेट करते हैं कि हमारा डेटा प्योर स्प्लिट है या इम्प्योर स्प्लिट है। तो Entropy का एक जनरल फॉर्मूला होता है, वो है हमारा probability of positive log two probability of positive minus probability of negative into log two probability of negative. अब पॉजिटिव नेगेटिव का मीनिंग है हमारा यहाँ पे येस और नो। अब हमारे इस डेटा सेट के अंदर सिर्फ दो फीचर थे, that is yes और नो। इन दो वैल्यूज़ में हमें आउटपुट मिल रहा था। अगर कोई ऐसा हमारा डेटा सेट है जिसके अंदर मल्टीपल वैल्यूज़ है तो ये हमारा जो फॉर्मूला है वो इसी तरीके से एक्सपेंड होता चला जाएगा, probability of class one into log two probability of class one minus probability of class two into probability of class two minus probability of class three into log base two probability of class three। तो इस तरीके से ये फॉर्मूला हमारा एक्सपेंड होता चला जाएगा as per the output features. तो यहाँ पे हमारे सिर्फ दो आउटपुट फीचर है, येस और नो। उसको मैंने यहाँ पे प्रोबेबिलिटी ऑफ पॉजिटिव और नेगेटिव से डिनोट किया है। और मान लीजिए जिस तरीके से जो हमारा डेटा सेट था उसके अंदर हमारे फीचर के अंदर सिक्स टाइम्स येस है और थ्री टाइम्स नो है, और अब हमने क्या कर दिया, इस डेटा सेट को स्प्लिट कर दिया। स्प्लिट करने पर आया हमारा three times yes three times no, और सेकेंड नोड पर आया हमारा three times yes zero times no. अब हमें पता करना है कि सी वन और सी टू आगे और स्प्लिट होंगे या नहीं। ये हम पता करेंगे with the help of entropy. और Entropy के लिए जो हम प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट करते हैं, तो सबसे पहले हम यहाँ पे प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट करते हैं सी टू की। तो सी टू के अंदर क्या है, probability of positive. Probability of positive क्या है, टोटल हमारे पास थ्री वैल्यूज है और पॉजिटिव वैल्यू है three, so three by three और इंटू में लॉग टू थ्री बाई थ्री और माइनस में probability of negative as per our formula, तो zero by three into log two zero by three, जो कि जनरल प्रोबेबिलिटी हमने यहाँ से कैलकुलेट की पॉजिटिव और नेगेटिव की, और उसको जब हमने कैलकुलेट किया तो हमारी आउटपुट वैल्यू आई ज़ीरो। और जब Entropy के अंदर हमारी आउटपुट वैल्यू ज़ीरो आती है तो इसका मीनिंग है हमारा डेटा प्योर स्प्लिट है। और इसी तरीके से जब हमने सी वन की वैल्यू कैलकुलेट की सेम इसी फॉर्मूला के साथ, इन वैल्यूज़ के साथ थ्री येस और थ्री नो के साथ, तो हमारा आउटपुट वैल्यू आई वन। इसका मीनिंग है इम्प्योर स्प्लिट है हमारा डेटा और इसको जो है हमें आगे और स्प्लिट करने की ज़रूरत है। Gini Impurity के अंदर भी क्या है, Gini Impurity भी क्या करती है हमारे लिए इम्प्योरिटी को कैलकुलेट करके देती है, डिसऑर्डर कैलकुलेट करके देती है हमें Decision Tree algorithm के अंदर। अब यहाँ पे एक फीचर हम मानते हैं जिसके हमें Gini Impurity कैलकुलेट करनी है, जिसके अंदर हमारे फीचर्स है थ्री येस और थ्री नो, तो यानी कि टोटल सिक्स हमारे आउटपुट है इस फीचर के अंदर। और अब हमें बताना है, अब मशीन को प्रिडिक्ट करना है क्या ये हमारा आगे और स्प्लिट होगा डेटा। तो उसके लिए जो फॉर्मूला यूज़ करते हैं वो हम यूज़ करते हैं one minus summation of I is equal to one up to N और ब्रैकेट में प्रोबेबिलिटी का स्क्वायर। जितने आपके यहाँ पे फीचर होंगे उतनी बार जो है आपका ये फॉर्मूला एक्सपेंड होता रहेगा। और यहाँ पे अभी हमने फॉर्मूला को एक्सपेंड कर दिया one minus probability of positive का स्क्वायर प्लस में प्रोबेबिलिटी ऑफ नेगेटिव का स्क्वायर। अगेन पॉजिटिव हमारा यहाँ पे येस को डिनोट कर रहा है और नेगेटिव डिनोट कर रहा है हमारा नो को। थ्री बाई सिक्स और थ्री बाई सिक्स यानी कि वन बाई टू जो है हमारी प्रोबेबिलिटी है येस की भी और नो की भी इस फीचर के अंदर। तो जब हमने इसको कैलकुलेट किया इस फॉर्मूला के अंदर तो हमारी आउटपुट वैल्यू हमें मिली 0.5। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, जो हमारी Gini Impurity है, अगर हमारा डेटा इम्प्योर है तो उसकी मैक्सिमम वैल्यू हमें मिलेगी 0.5। और अगर एक पॉजिटिव स्प्लिट यानी कि प्योर स्प्लिट का अगर हम यहाँ पे एग्जांपल लें तो हमने यहाँ पे फीचर लिया जिसके अंदर थ्री येस है एंड ज़ीरो नोज है। तो जब हमने क्या किया, इसको हमारे इस फॉर्मूला के अंदर इंप्लीमेंट किया तो वन माइनस पॉजिटिव की प्रोबेबिलिटी क्या है थ्री बाई थ्री यानी कि वन, तो वन का स्क्वायर और नेगेटिव की प्रोबेबिलिटी क्या है ज़ीरो बाई थ्री का स्क्वायर यानी कि ज़ीरो। तो इस प्रोबेबिलिटी को जब हमने कैलकुलेट किया, इसकी Gini Impurity को जब हमने कैलकुलेट किया, यहाँ पे हमें आउटपुट मिला ज़ीरो। तो इस तरीके से हमारी दो टेक्निक है जो कि हमें हेल्प करती है कि हमें हमारे डेटा को और एक्सपेंड करना है, हमारे Decision Tree के अंदर हमारी नोड को और स्प्लिट करना है या नहीं, इस चीज़ को कैलकुलेट करते हैं हम with the help of Gini impurity and entropy. अब Gini Impurity और Entropy में डिफरेंस जो है वो बेसिक सा है कि Gini Impurity की जो वैल्यू है वो लाई करती है हमारी ज़ीरो से ज़ीरो पॉइंट फाइव के बीच में, और हमारी जो Entropy होती है उसकी वैल्यू लाई करती है बिटवीन ज़ीरो टू वन। तो इस चीज़ को हमें याद रखना है और यही वैल्यूज़ जो है हमें बताती है, हमें एक्सप्लेन करती है कि हमें हमारे फीचर को और एक्सपेंड करना है या नहीं।
सो Gini impurity के अंदर प्योर स्प्लिट होगा हमारा ज़ीरो और Entropy के अंदर भी प्योर स्प्लिट होगा हमारा ज़ीरो। बट डिफरेंस कहाँ पे है? डिफरेंस है हमारा इम्प्योर स्प्लिट की वैल्यू पे। तो Gini impurity के अंदर इम्प्योर स्प्लिट की वैल्यू होगी हमारी 0.5 और Entropy के अंदर इम्प्योर स्प्लिट की वैल्यू होगी हमारी यहाँ पे वन। अब एक क्वेश्चन हमने बिल्कुल भी डिस्कस नहीं किया जो कि अराइज होता है कि ठीक है हमने स्प्लिट की बात कर ली कि डेटा किस तरीके से स्प्लिट होगा, प्योर स्प्लिट हो गया, इम्प्योर स्प्लिट होगा, वो हमने कैलकुलेट कर लिया with the help of entropy and Gini impurity. But हमने ये बात नहीं की कि सबसे पहले हमने जो फीचर सेलेक्ट किया था आउटलुक का, वो क्यों सेलेक्ट किया और कैसे सेलेक्ट किया। तो उसके लिए यूज़ होता है हमारा information gain. Information gain जो है ये बेसिकली हमारा कॉन्सेप्ट होता है जिसको जो है हम Decision Tree algorithm के अंदर यूज़ करते हैं फॉर फीचर सिलेक्शन कि कौन सा फीचर हमें सेलेक्ट करना है, ये चीज़ हमारी डिपेंड करती है information gain पे। अब इस डेटा सेट के अंदर जब हमने Decision Tree क्रिएट किया तो सबसे पहले हमने क्या लिया, यहाँ पे एक आउटलुक फीचर लिया। अब हमने यहाँ पे आउटलुक फीचर ही क्यों लिया, टेम्परेचर भी हम ले सकते थे, ह्यूमिडिटी भी ले सकते थे, विंडी भी ले सकते थे, but why we choose the outlook feature, ये एक क्वेश्चन अराइज होता है और ये क्वेश्चन अराइज होना इम्पोर्टेंट है। तो इसको हम कैसे सेलेक्ट करते हैं कि हमें आउटलुक चूज़ करना है, टेम्परेचर चूज़ करना है, ह्यूमिडिटी चूज़ करनी है या कोई और फीचर सिलेक्शन चूज़ करना है, ये चीज़ हम डिसाइड करते हैं with the help of information gain. अब information gain जो है हमें हेल्प करता है कि कौन सा फीचर हमारे लिए मोस्ट इंफॉर्मेटिव हो सकता है, कौन सा यूज़फुल हो सकता है फॉर मेकिंग प्रिडिक्शन, यानी कि प्रिडिक्शंस जो आउटपुट हम अचीव करना चाहते हैं उसके लिए कौन सा फीचर हमें सबसे पहले चूज़ करना है, ये जो है हमें information gain चूज़ करने में हेल्प करता है। अब मान लीजिए मेरे पास तीन फीचर है, फीचर वन, फीचर टू, फीचर थ्री। अब आप कौन सा फीचर पहले सेलेक्ट करेंगे? फीचर टू को आप पहले सेलेक्ट करेंगे, फीचर वन को आप पहले सेलेक्ट करेंगे, या किसी और एग्जांपल में फीचर थ्री को आप पहले सेलेक्ट करेंगे, या आपको कैसे पता, ये मशीन को कैसे पता? तो वो यूज़ करेगी information gain का। अब information gain का हमारा एक फॉर्मूला होता है जिसके अंदर हम रूट नोड की Entropy को कैलकुलेट करते हैं और माइनस कर देते हैं summation of S V upon S into में Entropy ऑफ एस वी। अब इसको आपको याद नहीं रखना है इस फॉर्मूले को, बट मैं यहाँ पे आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ जिससे आपको आइडिया हो जाएगा कि किस तरीके से information gain हमारे यहाँ पे कैलकुलेट होती है। तो मान लीजिए यहाँ पे हमने एक फीचर वन लिया, फीचर वन के अंदर मेरे नाइन येस है, फाइव नोज है। तो उसकी हमें क्या करनी है, सबसे पहले रूट नोड की Entropy कैलकुलेट करनी है, that is H of S. और जो हमारा Entropy कैलकुलेट करने का फॉर्मूला है उससे मैंने इस फॉर्मूले की Entropy कैलकुलेट की, रूट नोड की Entropy कैलकुलेट की, और उस Entropy की वैल्यू मुझे मिल गई ज़ीरो पॉइंट नाइन फोर।
अब मुझे क्या करना है, एस ऑफ वी। अब एस ऑफ वी है हमारा सैंपल। अब यानी कि जो हमारे फीचर्स है इसके अंदर सी वन और सी टू, यानी कि जो हमारी ब्रांच नोड है उसकी हमें Entropy कैलकुलेट करनी है। अब सबसे पहले सी वन की जब हम Entropy कैलकुलेट करेंगे तो इसके अंदर टोटल वैल्यूज है मेरी eight, six yes and two no's. तो जब इसकी हमने नॉर्मल Entropy कैलकुलेट की वो हमें मिली 0.81। और इसी तरीके जब मैंने सी टू की कैलकुलेट की जिसके अंदर मेरी टोटल 6 वैल्यूज़ है, 3 येस एंड 3 नो, उसकी मेरे को आउटपुट वैल्यू मिली 1। तो अब मुझे क्या करना है, इन दोनों वैल्यूज़ को जो है कैलकुलेट करना है। अब 0.94 ये मेरी क्या थी, Entropy ऑफ रूट नोड थी। अब उसमें से मुझे माइनस करना है sum of these entropy of branch nodes, यानी कि लीफ नोड जो अब हमारी है यहाँ पे सी वन सी टू, उनकी Entropy जो अभी हमने कैलकुलेट की उसको जो है हमें इस फॉर्मूला में इंप्लीमेंट करना है। टोटल हमारी वैल्यूज कितनी है इसके अंदर 8। तो एस वी क्या है हमारी, सैंपल कितने हैं हमारे इसके अंदर, यानी कि इस सी वन फीचर के अंदर कितने सैंपल्स हैं हमारे पास, 8 सैंपल है। तो वैल्यू अभी हमने यहाँ पे रख दी 8, और अपॉन में जो एस है वो है हमारा टोटल सैंपल कितने थे रूट नोड में, वो थे हमारे 14। सो एट बाई फोर्टीन और इनटू में हमने कर दिया हमारी entropy of C one that is zero point eight one. और इसी तरीके से सी टू की हमने क्या कर दी यहाँ पे कैलकुलेट कर दी, टोटल सैंपल थे इसके अंदर हमारे 6 और टोटल हमारे ओवरऑल सैंपल थे रूट नोड के अंदर 14 और Entropy थी 1। So six by fourteen into one as per this formula हमने जो है यहाँ पे क्या कर दिया, इसका information gain हमने निकाल लिया इस सैंपल का। तो ये जो हमारा सैंपल है फीचर 1 जो हमने सेलेक्ट किया उसकी जो हमारा information gain की वैल्यू आई 0.049। अब इसी तरीके से सेकंड एक एग्जांपल ले सकते हैं हम जिसके अंदर हमने फीचर 2 को पहले सेलेक्ट किया, तो उसका अगर मैं मान लूँ कि मेरा information gain की वैल्यू आई 0.052, तो ये जो हमारी information gain की वैल्यू है ये हमें बताएगी कि हमें कौन सा फीचर सेलेक्ट करना है। अब जिस फीचर की information gain की वैल्यू ज़्यादा होगी, हाईएस्ट होगी, उसको हम सेलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पे मेरी information gain की वैल्यू ज़्यादा है फीचर 2 की, तो इसलिए जो है मैं क्या करूँगा यहाँ पे फीचर 2 को जो है मेरा फर्स्ट प्रायोरिटी में सेलेक्ट करूँगा हमारे Decision Tree के अंदर। तो इस तरीके से information gain हमें हेल्प करता है कि हमें कौन सा फीचर चूज़ करना है। आपको बस इस फॉर्मूले को याद नहीं रखना है because ये नहीं पूछा जाता, बट आपको जनरल कॉन्सेप्ट आपके माइंड में होना चाहिए कि Entropy क्या करता है, जीनी इंडेक्स क्या करता है, Gini Impurity क्या करती है और हमारा information gain क्या करता है। तो इन सभी की हेल्प से जो है हम Decision Tree को कंस्ट्रक्ट करते हैं। और अब हम इस वीडियो के लास्ट टॉपिक को डिस्कस करेंगे जिसके अंदर हम Decision Tree Learning के इश्यूज को डिस्कस करेंगे कि जो अभी हमने Decision Tree क्रिएट किया Entropy की हेल्प से, Gini Impurity की हेल्प से, information gain की हेल्प से, बट कुछ चैलेंजेस होंगे, कुछ इश्यूज होंगे जो इसको क्रिएट करते वक्त आए होंगे, तो वो इश्यूज भी जानने जो है हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो सबसे पहला इशू इसके अंदर आता है हमारा ओवरफिटिंग का, कि जब हम Decision Tree को क्रिएट करते हैं, जो हमारा ट्रेनिंग डेटा है जिससे हम मशीन को ट्रेन कर रहे हैं, हमारी एल्गोरिदम को ट्रेन कर रहे हैं, तो वो हमारा डेटा क्या हो जाता है, ओवरफिट हो जाता है। यानी कि जब हम ट्रेनिंग डेटा पे हम कुछ आउटपुट अचीव कर रहे हैं तो हमें परफेक्ट वैल्यू मिल रही है, बट जब हम टेस्टिंग डेटा पे कुछ वैल्यू को प्रिडिक्ट करा रहे हैं तो हमें एक प्रॉपर आउटपुट नहीं मिल रहा, यानी कि हमारा डेटा ओवरफिट है। ओवरफिट होने का मीनिंग है हमारे डेटा के अंदर जो हमारी कॉम्प्लेक्स वैल्यूज़ थी, मिसिंग वैल्यूज़ थी, या जो हमारे डेटा के अंदर नॉइज़ थी, इररेलेवेंट डेटा था, उनको भी जो है हमारी मशीन क्या कर रही है, कंसीडर कर रही है, और उनको कंसीडर करने के बाद वो आउटपुट प्रिडिक्ट कर रही है। तो ओवरफिटिंग हमारी Decision Tree Learning की एक सबसे बड़ा इशू है। सेकेंड इशू है हाई वेरिएंस का। हाई वेरिएंस के अंदर क्या होता है, अब अगर मान लीजिए मेरे डेटा सेट को मैंने ट्रेन कर दिया, मेरे Decision Tree Learning मॉडल को मैंने बिल्ड कर दिया और आउटपुट मैंने प्रिडिक्ट करा लिया, बट जब हम डेटा सेट के अंदर चेंजेस करेंगे तो हमारा एक छोटा सा चेंज जो है क्या करेगा, हमारी एल्गोरिदम की एक्यूरेसी को इफ़ेक्ट करेगा, और ये जो है हमारा एक इसका सेकंड इशू है हाई वेरिएंस का। Because हम जब Entropy कैलकुलेट कर रहे हैं तो वहाँ पे प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट कर रहे हैं, और प्रोबेबिलिटी के अंदर अगर डेटा चेंज होगा तो ऑब्वियस सी बात है प्रोबेबिलिटी भी चेंज होगी। थर्ड आता है हमारा हैंडलिंग मिसिंग डेटा। तो जो हमारा Decision Tree होता है, हमारे ट्रेनिंग डेटा सेट के अंदर अगर कोई मिसिंग वैल्यू है तो वो क्या करता है, उन वैल्यूज़ को इग्नोर कर देता है। बट एक्चुअल में अगर हमारी मशीन को, हमारे मॉडल को हमें एक्यूरेट बनाना है तो हमें क्या करना है, उन वैल्यूज़ को जो है फिल करना होता है with the help of filling parameters. But यहाँ पर Decision Tree क्या करेगा, उन मिसिंग डेटा की वैल्यूज़ को इग्नोर कर देता है। ये भी जो है हमारा एक इशू है। फोर्थ और लास्ट आता है वो आता है इसके अंदर हमारा हैंडलिंग इम्बैलेंस डेटा। ये प्रॉब्लम जो है मैंने मेरी प्रीवियस एल्गोरिदम्स में भी डिस्कस की है कि अगर हमारा डेटा सेट जो है हमारे पास और जिससे हम मशीन को ट्रेन कर रहे हैं वो बायस्ड है। बायस्ड होने का मीनिंग है, मान लीजिए मेरे पास टेन थाउजेंड रोज़ का डेटा है जिसमें से नाइन थाउजेंड क्लास वन से बिलोंग करता है और वन थाउजेंड क्लास टू से बिलोंग करता है, तो वो डेटा हमारा कहलाएगा इम्बैलेंस डेटा। और वैसे डेटा सेट के अंदर जो हमारी प्रिडिक्शंस होती है वो मेजॉरिटी क्लास को प्रिडिक्ट करती है और माइनॉरिटी क्लास की जो प्रिडिक्शंस होती है वो पुअर प्रिडिक्शंस होती हैं। यानी कि अगर हम कोई नया डेटा सेट, नया फीचर, नया इनपुट हम देते हैं मशीन को, उससे हम उसकी क्लास प्रिडिक्ट कराते हैं, तो मोस्ट ऑफ the time वो क्लास वन को प्रिडिक्ट करेगा, चाहे वो क्लास टू से ही क्यों ना बिलोंग करता हो।
because of imbalance data. तो इस तरीके से ये हमारे चैलेंजेस थे, ये हमारे इश्यूज थे Decision Tree Learning के अंदर। और इसी के साथ जो है Decision Tree Learning का basic overview theoretical concept complete हो गया। कौन कौन सी टेक्निकल टर्म यूज़ होती है Decision Tree को क्रिएट करते वक्त, उन सभी को अभी हमने डिस्कस किया। और नेक्स्ट वीडियो में जो है हम Decision Tree Learning की एक रियल लाइफ एप्लीकेशन algorithm जिसका नाम है I D three iterative dichotometric three algorithm को जो है हम डिस्कस करेंगे।